आपके भीतर होने वाली सभी अजीब चीजों का और आपके दिमाग में चलने वाले रोमैंटिक विचारों का विश्वास मत कीजे प्रकृती चाहती है कि आप बस बच्चे पैदा करें आप जितना किसी चीज के बारे में ना सोचने की कोशिश करते हैं उतना ही आप उसके बारे में सोचने लगेंगे, मन की प्रकृती ही ऐसी है तो कई वज़े हैं कि कोई व्यक्ति सेक्स में लिप्त होता है कुछ के लिए वो सिर्फ सुख है, कुछ के लिए ये बंधन और साहचरे को मजबूत करने का एक तरीका है ये विचार आपको इसलिए आते हैं क्योंकि जब आप 10, 11, 12 या शायद 13 के भी रहे होंगे, तब आप ठीक थे फिर अचानक हॉर्मोन्स का ये रासायनिक मिश्राण आपके सिस्टम में पैदा हो गया अब आप देखते हैं और अचानक हर कोई अलग दिखने लगता है तो कुछ हॉर्मोन्स आपके सिस्टम में घुज गये और अचानक सब कुछ अलग दिखने लगता जब ये हॉर्मोन आपके सिस्टम को छोड़ देता है तब आप अपनी अतीत को देख कर सोचते हैं क्या मैंने ये सारी चीजें की? उनके आने से पहले भी ये इसी तरह दिखता था उनके जाने के बाद भी सब इसी तरह दिखता है उस बीच के अंतराल में जब आपके भीतर चोट होती है तो अचानक सब को छलग दिखने लगता है बहुत कम मनुष्ये इस चुभन को दर किनार कर पाते हैं और जीवन को वैसा ही देखते हैं जैसा वो है और तब वो इस चुभन का उसी हद तक भोग करते हैं जहां तक जरूरी है बाकी सब को यही चलाती है वो अपने जीवन को इसी के इर्द गिर्द आकार देते हैं तो जब भी हम अपनी सीमाओं में फस जाते हैं हम यह सोचने लगते हैं कि यह सीमा ही इकलौती सच्चाई है यह सीमा इकलौती सच्चाई नहीं है आपको यादी है कि जब आप बच्चे थे तब कामुकता नहीं थी और इससे परे जाने की कोई बात नहीं होती थी है कि नहीं? हाँ? तो ये एक बीच का दौर है आपके भीतर होने वाली सभी अजीब चीजों का और आपके दिमाग में चलने वाले रोमेंटिक विचारों का विश्वास मत कीजे प्रकृती चाहती है कि आप बस बच्चे पैदा करें अगर ये आपको प्रेरितना करें तो आप ऐसा नहीं करेंगे बच्चे के जन्म के दौरान दर्द होता है पर फिर भी हमारी आबादी बहुत ज़्यादा है अगर भीतर से पर्याप्त प्रेणना नहीं होती तो ऐसा नहीं होता आपको भीतर से चुभोया गया है, भीतर से धोखा दिया गया है जब आपके हॉर्मोन्स आपकी बुद्धी पर कबजा कर लेते हैं तब आप जो भी देखेंगे, आपको केवल वही दिखाई देगा उससे परे जाने के लिए एक तरह की जागरूपता और क्षमता ज़रूरी है बात नकारने की नहीं है, बात उससे परे देखने की है जब आप उससे परे देख लेते हैं, तो आप उसकी सीमाओं को समझ जाते हैं जो सीमित है, उसे सीमित तरीके से ही संभालना चाहिए, आपको उसके लिए अपना पूरा जीवन लगाने की जरुरत नहीं है, है ना? आपके जीवन के एक छोटे से पहलू पर सिर्फ उतना इध्यान दिया जाना चाहिए, अगर वो आपकी चेतना में फैल जाए, तो ये एक अपंग जीवन बन जाएगा.